अगर आप मुझे पूछें कि कल शाम को मैंने YouTube पर कौन कौन से वीडियो देखे थे तो मैं आपको नहीं बता पाऊंगा। और I am sure कि अगर मैं आपको पूछूं कि आपने पिछले दस YouTube शॉर्ट या इंस्टाग्राम रील जो देखे थे वो कौन से थे, तो आपको भी याद नहीं होगा। हमारा मीडिया लैंडस्केप इतना भर गया है चीज़ों से कि किसी भी पर्टिकुलर चीज़ को हमने कब कंज्यूम किया था, उसमें क्या देखा था, ये हमारे लिए याद करना मुश्किल होता जा रहा है। मेरे बचपन का एक बड़ा हिस्सा नब्बे के दशक में बीता, यानी कि नाइन्टीज़ में बीता। नाइन्टीज़ के दौरान हमारे यहाँ मीडिया के नाम पे एक टीवी हुआ करता था, जहाँ पहले एक चैनल था, फिर दो चैनल आए, दूरदर्शन और डीडी मेट्रो, और उसके कुछ साल बाद केबल टीवी आया। मुझे अगर अपने बचपन को डिस्क्राइब करना हो तो मैं मीडिया के माध्यम से कर सकता हूँ। मैं आपको बता सकता हूँ कि हर संडे सुबह नौ बजे हम लोग ही मैन देखते थे, और कुछ सालों बाद उस ही मैन सीरीज़ की जगह ले ली डक टेल्स ने और अलादीन ने। आजकल मुझे ताज्जुब होता है कि ये मेरे लिए करना कितना आसान है। अपने पूरे बचपन को, एक पूरे दस साल के ड्यूरेशन को, शायद बीस साल के ड्यूरेशन को मैं दो तीन सीरीज़, कुछ सीरियल्स के माध्यम से आपको बता सकता हूँ। मुझे एक बड़ी हद तक ये याद भी है कि मैंने उन सीरियल्स में, उन सीरीज़ में क्या क्या देखा था। पर अगर आप मुझे पूछें कि पिछले हफ्ते मैंने नेटफ्लिक्स पे कौन कौन सी फिल्में देखी थी, तो मैं शायद आपको ना बता पाऊँ। क्या ऐसा इसलिए हो रहा है कि हमारे पास कुछ ज़्यादा ही चॉइस है? क्या कम चॉइस इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो सकती है? क्योंकि मैं आपको बता सकता हूं कि हर संडे दूरदर्शन पर जो पिक्चर आती थी, उस पिक्चर को पूरा परिवार मिलकर मज़े लेकर देखता था, और वो पिक्चर चाहे कितनी भी बकवास क्यों ना हो, उसके बाद वाले दिन स्कूल में उस पिक्चर को लेकर लंबे लंबे वार्तालाप हुआ करते थे। मेरा सवाल यह है कि वो एक्साइटमेंट ख़त्म क्यों हो गई है? क्या वो एक्साइटमेंट ख़त्म हो गई है इसलिए क्योंकि अब हमारे पास अपार चॉइसेस हैं? क्योंकि कभी कभी मैं नेटफ्लिक्स खोलता हूँ, कभी कभी मैं यूट्यूब खोलता हूँ, और मेरा पूरा होम पेज ऐसे वीडियो से भरा होता है जिनको देखने की मैं कल्पना भी नहीं कर सकता था आज से बीस साल पहले। पर बावजूद इसके मुझे कुछ भी देखने का मन नहीं होता। बावजूद इसके मैं कोई भी फिल्म कंप्लीट नहीं करता, कई फिल्में तो देखना शुरू भी नहीं करता। कुछ महीने पहले मैंने अपने मीडिया डाइट को थोड़ा सा रिड्यूस करने के लिए एक तरीका अपनाया था, और इस तरीके के बारे में एक वीडियो भी बनाया था जिसमें मैंने आपसे कहा था कि मैं अपने स्मार्टफोन को त्याग कर एक छोटा सा नोकिया का डब्बा फ़ोन इस्तेमाल कर रहा हूँ। और उस एक्सपेरिमेंट का अंत हो चुका है एक हफ्ते पहले, और मुझे लगा ये वीडियो बनाकर मुझे आपको इस बारे में बताना चाहिए, क्योंकि अदरवाइज़ आपको लगता रहेगा कि मैं अब भी एक डब्बा फ़ोन इस्तेमाल कर रहा हूँ। मैं अब एक iPhone इस्तेमाल कर रहा हूँ, and I am happy to report कि iPhone में एक्चुअली मेरा जो मीडिया कंजम्पशन हैबिट्स हैं वो डब्बे फ़ोन से भी ज़्यादा कम हो गई हैं। और इसको करने के लिए मैंने कुछ ऐप्स का सहारा लिया है। मैं उन ऐप्स के बारे में आपको बताऊंगा, पर पहले आपको ये बताऊं कि मैं करने की कोशिश क्या कर रहा हूँ। मैंने बेसिकली दो ऐप्स का सहारा लिया है। अपने डेस्कटॉप पर, अपने ब्राउज़र पर मैंने एक ऐप लगाया है जिसका नाम है StayFocusd, और अपने फ़ोन पर मैंने एक ऐप लगाया है ओपल, उसका नाम है।
ये चीज़ें मेरी जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली ऑनलाइन सर्विसेज हैं, उन पर मैं कितना समय स्पेंड करता हूँ, उनको घटाने में मेरी मदद करती है। फॉर एग्जाम्पल ओपल को मैंने बताया है कि मुझे दिन में किस समय तक इंस्टाग्राम का एक्सेस चाहिए और किस समय मैं इंस्टाग्राम को एक्सेस नहीं करना चाहूँगा, और ओपल उसी हिसाब से ऐप्स को ब्लॉक कर देता है। मेरा इंस्टाग्राम का यूजेज पूरे दिन में एक घंटे का ही है। ये एक घंटा मैं दो समयों पर एक्सेस कर सकता हूँ। सुबह साढ़े आठ से नौ के बीच में मैं इंस्टाग्राम का इस्तेमाल कर सकता हूँ। अगर मैंने पूरा आधा घंटा इंस्टाग्राम का इस्तेमाल किया तो मेरे पास आधा घंटा बचता है और वो आधा घंटा मैं शाम के पाँच बजे से रात के दस बजे के बीच में इस्तेमाल कर सकता हूँ। अगर मैंने सुबह इंस्टाग्राम का इस्तेमाल नहीं किया तो शाम को मेरे पास इंस्टाग्राम इस्तेमाल करने के लिए एक घंटा होता है। और चूंकि मेरे पास सिर्फ एक घंटा होता है, मुझे डिसाइड करना पड़ता है कि मैं उस एक घंटे में क्या करूँगा। मैं इंस्टाग्राम का इस्तेमाल सिर्फ कंटेंट कंज्यूम करने के लिए नहीं करता, मैं कंटेंट क्रिएट भी करता हूँ। इसीलिए आजकल मैं अपने आइडियाज़ को एक नोटबुक में लिखने लगा हूँ और सुबह या तो शाम को मैं एक रील बनाकर या एक फ़ोटो डालकर उस कंटेंट क्रिएशन के काम को निपटा लेता हूँ। वो कंटेंट तभी नहीं जाता, इंस्टाग्राम में एक शेड्यूलिंग फीचर है जिसकी मदद से मैं उस कंटेंट को आने वाले एक दिन, दो दिन, तीन दिन बाद तक भी शेड्यूल कर सकता हूँ और मैं यही करता हूँ। यूट्यूब और नेटफ्लिक्स जैसी वीडियो सर्विसेज का इस्तेमाल मैं आमतौर पर अपने डेस्कटॉप कंप्यूटर पर करता हूँ और उनका इस्तेमाल भी मैंने वन एंड हाफ आवर्स तक रखा है, यानी डेढ़ घंटे तक। पूरे दिन में मैं उनका इस्तेमाल डेढ़ घंटे तक ही कर सकता हूँ, पर सुबह नौ से शाम के पाँच बजे तक बिल्कुल नहीं कर सकता। तो मेरे पास वीडियो कंज्यूम करने का टाइम शाम को ही होता है, रात के दस बजे से पहले। और मुझे लगता है कि ये मेरे लिए मेंटली अच्छा साबित हो रहा है, क्योंकि अब मैं वापस उसी दूरदर्शन वाली फ्रेम ऑफ माइंड में लौट चुका हूँ, जहाँ मुझे लगता है कि मेरे पास टीवी देखने के लिए इतना ही टाइम है। बाकी टाइम मुझे काम करना पड़ेगा क्योंकि मैं और कुछ कर नहीं सकता, और जो टाइम मेरे पास है उस टाइम में मैं सबसे बेहतरीन चीज़ देखने की कोशिश करूँगा। मैं माइंडलेसली स्क्रॉल नहीं करूँगा, मैं ऐसे ही बैठे-बैठे वेट नहीं करूँगा कि मेरे किस्मत में कोई अच्छा वीडियो आ जाए, कोई फ़नी वीडियो आ जाए जिसको देखने के बाद मैं तुरंत भूल जाऊँ कि मैंने क्या देखा था। अगर मेरे पास वीडियो देखने के लिए दिन में एक घंटा है तो हो सकता है मैं अपनी फेवरेट सीरीज़ का कोई एपिसोड देख लूँ, हो सकता है मैं किसी पिक्चर को बचा कर रखूँ संडे के लिए। बाय द वे, संडे को ये सब काम नहीं करता। संडे को मेरे पास पूरा दिन होता है वीडियोस को एक्सेस करने के लिए। अगर मेरे पास कोई ऐसी चीज़ है जिसको एक घंटे में नहीं देखा जा सकता तो मैं उसको संडे के लिए बचा के रख सकता हूँ। मैं उस आखिरी जनरेशन का हिस्सा हूँ जिसको ये याद है कि अपनी ज़िंदगी ऑफलाइन यानी इंटरनेट के बगैर कैसे जी जाती है, और मैं उस पहले जनरेशन का हिस्सा हूँ जिसने इंटरनेट को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया। मुझे याद है इंटरनेट के शुरुआती दिन, मुझे याद है आज जिन चीज़ों को हम टेकन फॉर ग्रांटेड समझते हैं, इनके आने से पहले क्या-क्या था। मुझे कोई हक नहीं बनता आपको ये बताने का कि आपको अपनी मीडिया कंजम्पशन हैबिट्स कैसे रखनी चाहिए।
पर ये तरीके मेरे काम आ रहे हैं और अगर आपको लगता है कि आप भी उसी प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं जिससे मैं गुजर रहा था, यानी कि आपका पूरा दिन वीडियोस देखने में, रील्स स्क्रॉल करने में, किसी social media प्लेटफॉर्म पर स्क्रॉल करने में बीत जाता है, तो हो सकता है ये तरीके आपके लिए काम करें। फेसबुक डिलीट किए हुए मुझे कई साल हो गए हैं। ट्विटर को मैंने पिछले साल डिलीट कर दिया था और इस समय मैं इंस्टाग्राम को डिलीट तो नहीं कर रहा हूँ, पर उसका इन्फ्लुएंस अपनी ज़िंदगी से एक बड़े हद तक घटाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि इंस्टाग्राम पर मेरे काफ़ी फॉलोअर हैं और मेरा जो काम है वो काफ़ी हद तक इंस्टाग्राम पर डिपेंड भी करता है। इसीलिए मैं इंस्टाग्राम को गुड बाय तो नहीं बोल सकता, पर मैं इंस्टाग्राम को वन वे स्ट्रीट ज़रूर बना सकता हूँ। मैं इंस्टाग्राम पर समय बिताऊंगा अगर तो सिर्फ एक ही कारण से, और वो इसलिए क्योंकि मुझे कुछ कहना है जो मैं चाहूँगा कि लोग सुने। आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरा प्रीवियस वीडियो देखना है जिसमें मैंने एक डब्बा फ़ोन इस्तेमाल करना शुरू किया था, तो आप उसको यहाँ देख सकते हैं।